मेट्रो सीटी की तरह सोलन के युवा भी फैशन के मामले में पीछे नहीं है बड़े शहरों की तरह हिमाचल में भी युवा फैशन के दिवाने हैं जो भी लेटेस्ट हेर स्टाइल आता है वे उसे तुरंथ ही अपना लेते हैं सोलन के यूखा भी अपने बालो और उनके स्टाइल को लेकर बेहित स्वेधन शील है यह अपने आपको बहतर कैसे दिखा सकते हैं इसी होड में वे लगे रहते हैं अपने आपको बिलकुल अलग दिखाने के लिए वे अकरशक हेर कट करवा रही हैं वहीं वे बालों पर नीले पीले लाल कलर करवा कर बीर से अलग दिखने का प्रयास करते हैं यही वज़ा है कि सोलन शेहर में ब्यूटी पालर्स की भरमार है इस वेवसाय का एक दूसरा पहलू भी है क्योंकि यह वेवसाय यहां युवाओं को नई फैशन में ढालता है वहीं इस ब्यूटी पालर्स के वेवसाय में सैंक्रो युवाओं को रोजगार भी उपलब्द करवा रहा है उन्होंने बताया है कि फैशन में हर पीड़ी के लोग बच्चों से लेकर बूड़े तक काफी रूची रखते है एक्चुली हमारे पास यहां पर वैसे तो हर तरह के कलर आपको मिलेंगे करने के लिए बट आजकल जो ज्यादा ट्रेंड में है वो है लाइट ब्राउन, डार्क ब्राउन और आइस वाइट कलर जो आजकल काफी ट्रेंड में चल रहा है और रॉयल ब्ल्यू एक्चुली सर जो टीनेजर्स हैं जो कम एज के स्टूडेंट्स हैं वो ज्यादा तर स्मोधनिंग में इंटरस्टेड हैं और स्मोधनिंग करवा रहे हैं ठीक है और बाकी वो इस तरह के कलर लेते हैं फैशन शेड जो आपका रॉयल ब्ल्यू है आइस वाइट है और डार्क ब्राउन, लाइट ब्राउन अपने मतलब बालों के अकॉर्डिंग लेते हैं कलर्स बाकी जो ज़्यादा एज ग्रूप के लोग हैं जो थोड़ा एजड हैं व जो एर कर्ट्स हैं घकल न, जो काफी टैम से चल रहा है और अभी बी कॉंटिनू लोग उसे लेते ही हैं और इसके इ côt, ब्लंड कट, बोब कट इसाओं के किर्ट्स बी आज गूल्स यूवा जो लोग हैं वो ले रहे हैं ऐब ग्रीन रहें आज कल कल सीवाइश कर सावा कि लड़की और लड़के दोनों बहुत बहुत करा रहें दोक्ता method ने निख करता है उसके बाद आप केरा स्रमूथ निख नहीं करता है और बहुत अच्छे ef बालों में आजकल क्ट की भात करें तो कट में a-diagonal कर प्लंट कट बॉपट जा रख़ाते हैं पेंटिव होगिया आइसी होगह। एटीन एज़र लोग ज़ाद करा रहे हैं वो जैसे स्मूद रिवांडिंग करवाते थे स्मूद निंग करवाते थे अब आज कल के ट्रेंड यह है कि लोग ज़ादा तर कैरेटीन हो गया और सिल्क थेरपी हो गया यह चीज़े करवाते हैं लाइफ टाइम्स टीवी के लिए सोलन ब्यूरो की रिपोर्ट लाइफ टाइम्स टीवी के फेस्बुक पेज को लाइक करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा